जी CAF-8 ऑडिट आज के लेक्चर का आगाज़ करते हैं। लेक्चर नंबर हमारा सेवन। प्रीवियस लेक्चर में हमने फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क के बारे में और इसकी टाइप्स के बारे में स्टडी किया था। आज आपकी होम असाइनमेंट ड्यू थी, लेकिन आपको एक दिन की और एक्सटेंशन दी जा रही है। कल इंशाल्लाह आपकी होम असाइनमेंट हम डिस्कस करेंगे, चेक भी करेंगे और डिस्कस भी करेंगे। आज हम फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क के कंसेप्ट को आगे लेके चलते हैं। कल एक लास्ट में कंसेप्ट रह गया था एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क, जो हमने डिस्कस करना है। हमें यह पता चल गया कि फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क की डिफरेंट टाइप्स हैं। एक है जनरल पर्पस, एक है स्पेशल पर्पस, एक है फेयर प्रेजेंटेशन, एक है कंप्लायंस फ्रेमवर्क। अच्छा, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो बनेगी वो किसी ना किसी फ्रेमवर्क के मुताबिक बनेगी। ऐसे ही क्या ऐसा पॉसिबल है कि एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट बहुत से फ्रेमवर्क के मुताबिक बने? ऐसा पॉसिबल नहीं है। ठीक है, एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट एक ही फ्रेमवर्क के मुताबिक बनेगी, या तो आईएफआरएस के मुताबिक होगी या टैक्स बेसिस के मुताबिक होगी। ऐसा नहीं हो सकता कि एक ही इनकम स्टेटमेंट बनी हो और वो आईएफआरएस के रूल्स को भी फॉलो करती हो और टैक्स के रूल्स को भी फॉलो करती हो, कहीं ना कहीं फर्क आ जाता है। इसीलिए मैनेजमेंट ने डिसीजन करना होता है, मैनेजमेंट यानी जिसने फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करनी है उसने डिसीजन करना होता है कि हमारे सामने जो बहुत से फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क मौजूद हैं इनमें से किस फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क के मुताबिक हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाएं। वो किसी एक फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क को सेलेक्ट कर लेती है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करने के लिए। लेकिन याद रखिए, ये जो सिलेक्शन की जाती है ना फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क की, ये कुछ रूल्स को सामने रख के सिलेक्शन की जाती है। ठीक है, ये ऐसे नहीं कि आंखें बंद करके हमने हाथ घुमाया और जिस फ्रेमवर्क में हाथ आ गया उसके मुताबिक फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर कर दी, इस तरह नहीं होगा। बल्कि मैनेजमेंट ने कुछ चीज़ें सामने रखती हैं, जैसे nature of entity, nature of financial statements, purpose of financial statements, legal requirements. जैसे अगर लीगल रिक्वायरमेंट्स हैं कि पाकिस्तान में जितनी भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट शेयर होल्डर्स को भिजवाई जाएंगी वो आईएफआरएस के मुताबिक बनेगी, तो इसका मतलब है मैनेजमेंट ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करने के लिए शेयर होल्डर्स के लिए जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करनी है उसका फ्रेमवर्क क्या होगा, आईएफआरएस। और अगर पर्पस ये है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स एफबीआर को सेंड करनी है तो फिर फ्रेमवर्क टैक्स बेसिस होगा। तो मैनेजमेंट के सामने बहुत से फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क है, मैनेजमेंट ने उनमें से किसी एक की सिलेक्शन करनी है और उसके मुताबिक फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को प्रिपेयर करना। जिस फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क को मैनेजमेंट सेलेक्ट कर लेती है, अडॉप्ट कर लेती है टू प्रिपेयर फाइनेंशियल स्टेटमेंट, उसे हम कहते हैं एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क। यानी ये अगर मैनेजमेंट के बहुत से फाइनेंशियल, मैंने आपको बताया था दुनिया में बहुत से फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क्स हैं, बहुत से बहुत सी टाइप्स है ना, general purpose, special purpose, fair presentation, compliance framework, और भी फ्रेमवर्क की टाइप्स है जो हमारे सिलेबस में नहीं है। इसमें से कोई एक फ्रेमवर्क ऐसा है जिसको मैनेजमेंट ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करने के लिए अडॉप्ट कर लिया। अब ये वाला फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क तो मैनेजमेंट के लिए रेलिवेंट हो गया, बाकी सारे इररेलिवेंट हो गए। ठीक है, अब ये जो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क रेलिवेंट हो गया इसको हम सिंपल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क नहीं कहते, बल्कि इसका नाम हम रख देते हैं एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क। लफ्ज एप्लीकेबल से मुराद वो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क जो मैनेजमेंट ने अडॉप्ट कर लिया है टू प्रिपेयर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स।
अच्छा, अब ये फ्रेमवर्क अडॉप्ट कर लिया, कहानी को थोड़ा सा आगे लेके चलते हैं। जब मैनेजमेंट इस फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, इस फ्रेमवर्क के मुताबिक फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बना लेगी और उसके बाद ऑडिटर से ऑडिट करवाना होगा, क्या ऑडिटर को आपके ख्याल में ये देखना चाहिए कि ये फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क सही तरीके से सेलेक्ट हुआ है कि नहीं? क्या ये देखना चाहिए? बिल्कुल, ऑडिटर देखता है। और ये देखने के लिए ऑडिटर का क्राइटेरिया याद रखें वही होगा जो मैनेजमेंट का क्राइटेरिया था। यानी मैनेजमेंट ने जब बहुत से फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क में से एक को सेलेक्ट किया था, कैसे सेलेक्ट किया था? Considering nature of entity, nature of financial statement, purpose of financial statement and legal requirements. Exactly इसी क्राइटेरिया को सामने रख के ऑडिटर ये देखेगा क्या मैनेजमेंट ने सही applicable financial reporting framework select किया कि नहीं। ऐसा तो नहीं कि शेयर होल्डर्स को फाइनेंशियल स्टेटमेंट भिजवानी है और टैक्स बेसिस फ्रेमवर्क को ऑप्ट किया गया। तो अगर ऑडिटर अपना क्राइटेरिया लगा के चेक करता है तो यहां पे दो पॉसिबिलिटीज हैं फिर। या तो मैनेजमेंट ने जो applicable financial reporting framework adopt किया है वो ऑडिटर के लिए एक्सेप्टेबल होगा, एक्सेप्टेबल होगा या एक्सेप्टेबल नहीं होगा। एक्सेप्टेबल होने से क्या मुराद है? एक्सेप्टेबल होने से क्या मुराद है कि मैनेजमेंट ने क्राइटेरिया बिल्कुल ठीक ऑप्ट किया। और एक्सेप्टेबल ना होने से क्या मुराद है कि असल में एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क कुछ और होना चाहिए था, मैनेजमेंट ने कुछ और ऑप्ट कर लिया। यहां पे ऑडिटिंग स्टैंडर्ड ऑडिटर से ये कहते हैं अगर तो applicable financial reporting framework acceptable है तो आप अपना ऑडिट शुरू करें आगे, कोई इशू नहीं है, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं। लेकिन अगर applicable financial reporting framework acceptable नहीं है तो फिर आपने क्या करना है, क्या फिर भी ऑडिट शुरू कर दें? ऑडिटिंग स्टैंडर्ड कहते हैं नहीं। फिर आप मैनेजमेंट से पहले रिक्वेस्ट करें, समझाने की कोशिश करें कि सर फ्रेमवर्क को चेंज कर दीजिए। अगर मैनेजमेंट फ्रेमवर्क चेंज कर दे अच्छी बात, अगर ना चेंज करें तो auditor shall not accept proposed audit engagement. Auditor इस एंगेजमेंट को एक्सेप्ट नहीं करेगा, ये ज़हन में रखिएगा। ये criteria applicable financial reporting framework कितना अहम है, ठीक है, यही बता रहा है। एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क क्या है? एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क ये वो वाला फ्रेमवर्क है, कौन से वाला? जो मैनेजमेंट ने अडॉप्ट किया है। अच्छा, किसने? मैनेजमेंट ने एंड टीसीडब्ल्यू। ये क्या है टीसीडब्ल्यूजी? ये मैं अभी थोड़ी देर में एक्सप्लेन करता हूं, ये बार बार हमारे सब्जेक्ट में टर्म आएगी, इसको मैं अभी एक्सप्लेन करता हूं। फिलहाल सिर्फ मैनेजमेंट के वर्ड पे गौर कीजिए। एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क ये वो वाला फ्रेमवर्क है जो मैनेजमेंट ने अडॉप्ट किया है, किस लिए? To prepare financial statement. और कैसे सेलेक्ट किया है? अपनी मर्जी से नहीं, considering legal requirements, nature of entity, nature of financial statement, purpose of financial statement. और ये अगर ये एक्सेप्टेबल नहीं है तो ऑडिटर ऑडिट एंगेजमेंट को एक्सेप्ट नहीं करेगा।
क्लियर हुई है बात? अच्छा मुझे बताइए, एक कंपनी बैंक के पास लोन लेने के लिए गई, बैंक ने कहा मुझे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करके दीजिए, लेकिन कैश बेसिस के ऊपर प्रिपेयर करके दीजिएगा क्योंकि हमें कैश में ज़्यादा इंटरेस्ट है, कैश कहाँ से आ रहा है, कैश कहाँ से जा रहा है। मैनेजमेंट ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करके बैंक के सामने रख दी। बैंक ने कहा कि हम आपको लोन नहीं दे सकते, ले जाइए फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स भी। मैनेजमेंट ने डिसीजन किया चूंकि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ऑलरेडी प्रिपेयर कर चुके हैं इसलिए दोबारा प्रिपेयर करने की जरूरत नहीं, यही फाइनेंशियल स्टेटमेंट हम शेयर होल्डर्स को भिजवा देते हैं। और ऑडिटर से कहा कि इन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को ऑडिट कर दीजिए। क्या ऑडिटर को ऑडिट करना चाहिए? नहीं करना। क्यों नहीं करना चाहिए? एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क एक्सेप्टेबल नहीं है। वो बैंक के लिए तो शायद एक्सेप्टेबल था, उसका पर्पस कुछ और था, लेकिन वो शेयर होल्डर के लिए एक्सेप्टेबल नहीं है। ऑडिटर को इस पे एंगेजमेंट, इस एंगेजमेंट को एक्सेप्ट नहीं करना। पहले मैनेजमेंट को कहना चाहिए सर कैश नहीं एक्रूअल बेसिस के ऊपर कन्वर्ट करें इसको, आईएफआरएस के मुताबिक बनाएं। मैनेजमेंट ना माने तो ऑडिटर इस एंगेजमेंट को एक्सेप्ट नहीं करेगा। क्लियर हुई है बात? चलिए अच्छा आगे। अब ये एक बहुत अहम वर्ड है जो कि ऑडिट के तकरीबन हर चैप्टर में यूज होता है, वो है those charged with governance. Those charged with governance. आप में से जिन स्टूडेंट्स ने लॉ पढ़ा है उनको भी शायद अंदाज़ा होगा, या जिन स्टूडेंट्स ने कोई मैनेजमेंट का सब्जेक्ट पढ़ा है उनको भी अंदाज़ा होगा कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर हिरार्की होती है, यानी काम करने के। अच्छा, हिरार्की में सबसे ऊपर है शेयर होल्डर्स, शेयर होल्डर से नीचे कौन है? डायरेक्टर्स होते हैं। फिर उसके बाद नी-, नीचे सीईओ और दूसरे लोग, मैनेजमेंट के लोग, सीएफओ वगैरह और डिफरेंट डिपार्टमेंटल हेड्स। और फिर हर डिपार्टमेंटल हेड के नीचे फर्दर स्टाफ होता है जो उस डिपार्टमेंट में उसकी हेल्प करता है। ठीक, अब ये एक टिपिकल ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर मैं आपके सामने रख रहा हूँ, हिरार्की आपके सामने रख रहा हूँ। कन-, मकसद तो एक टर्म समझाना है, लेकिन इसके पीछे हमारे चार पांच और कंसेप्ट्स हैं जो इसके साथ लिंक करते हैं, इसलिए मैं उनको भी साथ जोड़ा हूँ, ठीक है, ताकि बेसिक्स डेवलप हो जाए हमारे एडवांस कंसेप्ट्स की। ऑर्गेनाइजेशन में कुछ लोग ऐसे होते हैं, मैनेजमेंट है वो लोग जिनकी जिम्मेदारी है कि रूटीन नेचर के डे टू डे ऑपरेशन जो है इनको ऑब्जर्व करना है और इनको चलाना है। और मैनेजमेंट से ऊपर डायरेक्टर्स, इनकी जिम्मेदारी होती है ओवरऑल डायरेक्शन देना ऑर्गेनाइजेशन को, पॉलिसी स्ट्रेटजीज फार्मुलेट करना और इन स्ट्रेटजीज को आगे इंप्लीमेंट करना, एग्जीक्यूट करना, वो मैनेजमेंट का काम है। किसी भी अगर एक कंपनी का, क्योंकि हमारे ज़्यादातर क्लाइंट्स होते हैं ना जो ऑडिट क्लाइंट्स हैं ऑडिट फर्म्स के, वो कोई ना कोई कंपनी होती है। तो एक टिपिकल कंपनी में जो ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर होता है वो सबसे पहले ऊपर इसके शेयर होल्डर्स यानी ओनर, ओनर्स अपॉइंट करते हैं डायरेक्टर्स को, जिन्हें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स भी कहते हैं। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स सारी डिसीजन मेकिंग यही कर रहे होते हैं, लेकिन ये डे टू डे बिजनेस को रन नहीं कर रहे होते। डे टू डे बिजनेस को रन करने के लिए, डेली बेसिस पे काम करने के लिए डायरेक्टर्स अपॉइंट करते हैं सीईओ को।
सीईओ को। सीईओ याद रखिए डायरेक्टर्स के अंडर होता है, इसको डायरेक्टर्स अपॉइंट करते हैं। सीला में आपने पढ़ा होगा कि CEO is appointed by directors. फिर उसके बाद सीईओ के अंडर सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं, एक कंपनी के जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं। जैसे फर्ज कीजिए एक कंपनी के कितने डिपार्टमेंट्स हो सकते हैं बता दें, बहुत से। कौन कौन से? For example human resource department हो सकता है, लीगल डिपार्टमेंट हो सकता है, मार्केटिंग डिपार्टमेंट हो सकता है, accounting and finance department, IT department, research and development department, और भी कोई अदर जरूरत के लिहाज से। हाँ, इंटरनल ऑडिट डिपार्टमेंट भी हो सकता है, बिल्कुल ठीक। ये डिपार्टमेंट क्लियर हुए। अच्छा, अब मैं बाकी की जो डिस्कशन है ना वो अब मैं केस स्टडी को सामने रख के कर रहा हूँ। बाकी की कोई भी चीज़ आपको नोट्स में या किताब में नहीं मिलेगी, लेकिन केस स्टडी में फ्रीक्वेंटली यूज होते हैं ये कंसेप्ट, इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट ये क्या काम करता है? एम्प्लॉयज की हायरिंग करता है, एम्प्लॉयज को फायर निकालना हो वो काम भी इसके जिम्मे, सैलरीज ये डिसाइड करता है, टर्म इंक्रीमेंट वगैरह वो भी यही डिसाइड करेगा। एग्री करते हैं? लीगल डिपार्टमेंट क्या काम करता है? लीगल केसेस कंपनी के भी पे लड़ते हैं। मार्केटिंग डिपार्टमेंट क्या करता है? कंपनी की प्रोडक्ट्स की मार्केटिंग करता है, सेल्स एडवर्टाइजमेंट करता है, डिफरेंट पॉलिसीज के जी एम्प्लॉयज को बोनस देना कि अगर आपने सेल्स बढ़ाई तो टेन परसेंट आपको बोनस, मार्केटिंग पॉलिसीज वगैरह। अकाउंटिंग एंड फाइनेंस डिपार्टमेंट क्या करता है? अकाउंट्स का काम करता है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करता है। ये वो डिपार्टमेंट है जो हमारे, हम ऑडिटर्स के सबसे ज्यादा करीब होता है। हमारे सबसे ज्यादा हेलो हाय, मिलना जुलना, गपशप अकाउंटिंग एंड फाइनेंस डिपार्टमेंट से होता है, क्योंकि इसमें वो लोग हैं जो कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाए, जो जर्नल एंट्री रिकॉर्ड करते हैं, जो लेजर ट्रायल बैलेंस प्रिपेयर करते हैं, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करते हैं। Accounting and finance department. IT department क्या करता है? वो IT system launch करता है। IT system में कोई चेंजेस करवानी हो वो चेंजेस IT system करेगा, ठीक है। कभी IT system में कोई प्रॉब्लम आ गया, बग आ गया, उसको ठीक IT department करेगा। वेबसाइट वगैरह की monitoring. Research and development department ये रिसर्च करता है, और अगर इसकी रिसर्च सक्सेसफुल हो जाए तो फिर डेवलप करता है, यानी मार्केट प्रोडक्ट्स को मार्केट में लाने के लिए एफर्ट करता है। और कुछ अदर डिपार्ट अदर को छोड़िए, अब मेरे सवाल का जवाब दीजिए। ये सारे डिपार्टमेंट सीईओ के अंडर आते हैं, एग्री करते हैं? हर डिपार्टमेंट का कोई ना कोई हेड होगा और उसके अंडर कुछ लोग काम कर रहे होंगे, ठीक है। अकाउंट्स एंड फाइनेंस डिपार्टमेंट का हेड को क्या कहते हैं भला? सीएफओ। बाकी भी डिपार्टमेंटल हेड के नाम है, लेकिन वो हमारे सब्जेक्ट से रेलिवेंट नहीं है। तो मुझे बताइए सीईओ और सीएफओ में से हायर पोजीशन पे कौन है? सीईओ। सीएफओ उसके अंडर है, ये ध्यान में रखिएगा, यानी सीएफओ रिपोर्टेबल टू सीईओ।
आगे चलते हैं। Human resource department, as auditor हमारे लिए ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट रेलिवेंट है? क्या हमें ऑडिट करने के दौरान सिर्फ अकाउंटिंग एंड फाइनेंस डिपार्टमेंट से ही कंसर्न रखना चाहिए कि बाकी के डिपार्टमेंट से भी हमें एविडेंस मिल सकता है? बाकी के डिपार्ट, अब यहाँ पे गौर, यहाँ ये केस स्टडी का नॉलेज बिल्ड हो रहा है, ये आपको लिखी हुई कहीं फिर बता रहा हूँ, लिखी कहीं चीज नहीं मिलेगी, केस स्टडी का नॉलेज। ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट से हमें क्या इंफॉर्मेशन मिल सकती है और वो हमारे किस एरिया के का-, में यूज होगी? वन बाय, अच्छा जिस स्टूडेंट से बताऊं पूछूं वो बताए, बाद में कोई ऐड करना चाहे तो कर ले। अब ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट से हमें पेरोल की इंफॉर्मेशन मिलेगी, किस एम्प्लॉय की कितनी सैलरी है। ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट से हमें पता चलेगा ड्यूरिंग the year कितने एम्प्लॉय आए, कितने एम्प्लॉय रिजाइन करके गए। ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट में पता चलेगा एम्प्लॉयज को बोनस दिया गया कि नहीं दिया गया, तो कितना बोनस दिया गया, ये सारे। और ये हमें पेरोल यानी सैलरीज के एरिया को वेरीफाई करते हुए इंफॉर्मेशन काम आएगी। एग्री करते हैं? चलिए इसके बाद लीगल डिपार्टमेंट। लीगल डिपार्टमेंट में कौन सी इंफॉर्मेशन मिलेगी और हमारे किस एरिया में काम आएगी ऑडिट करते हुए? नहीं जी सर, जिस स्टूडेंट से पूछा। हाँ, लीगल डिपार्टमेंट से हमें लीगल केसेस की डिटेल पता चलेगी, कंपनी के अगेंस्ट कितने केसेस पेंडिंग है, कौन से केसेस कंपनी हार रही है, कौन से जीत रही है, ताकि जो केसेस हार रही है उनकी प्रोविजन रिकॉर्ड की जाए। ये डिपार्टमेंट हमारे किस एरिया को ऑडिट करते हुए काम आए? ये एक तो प्रोविजन के एरिया में और दूसरा डिस्क्लोजर्स में, डिस्क्लोजर नोट्स ऑफ अकाउंट्स में जो लीगल केसेस का डिस्क्लोज देना होता है उसमें काम आएगा। ठीक है। मार्केटिंग डिपार्टमेंट, इससे हमें क्या इंफॉर्मेशन मिल सकती है? वन बाय वन जी। कौन सी प्रोडक्ट गुड डिमांड में है, कौन सी प्रोडक्ट की डिमांड डाउन जा रही है। ठीक है, कंपनी की मार्केटिंग पॉलिसीज क्या है, सेल्स पे कमीशन दे रहे हैं, डिस्काउंट दे रहे हैं कि नहीं दे रहे, कितना डिस्काउंट दे रहे हैं। अगर आपको पता चले किसी प्रोडक्ट पे 50% डिस्काउंट दे रहे हैं तो ये इंफॉर्मेशन आपके किस एरिया से रेलिवेंट है? नहीं, आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट में किस एरिया से रिलेटेड है? सेल्स है? नहीं, ये आपकी इन्वेंट्री से रिलेट करते हैं। बता सकते हैं कैसे? अगर आपको पता चले कि कंपनी एक प्रोडक्ट पे सिग्निफिकेंट डिस्काउंट ऑफर कर रही है 50%, या उसकी, उसकी जो मार्केट में डिमांड है वो डाउनवर्ड जा रही है, ये इन्वेंट्री को कैसे इफेक्ट करती है? एनआरवी ऑफ इन्वेंट्री। इसका मतलब है इन्वेंट्री की एनआरवी कम हो गई है, आपको लोअर ऑफ कॉस्ट एनआरवी के मुताबिक से राइट डाउन करना पड़ सकता है। बिल्कुल समझ आया? मार्केटिंग डिपार्टमेंट, ये सारी इंफॉर्मेशन ना केस स्टडी में वो देगा, आपको खुद फिर लिंक करना पड़ेगा कि अच्छा इस जगह से इंफॉर्मेशन मिली है, ये हमारे इस एरिया को अफेक्ट करती है। आगे अकाउंटिंग एंड सीएफओ, अच्छा इसमें तो हमारा सारा ज्यादातर काम ही इससे रेलिवेंट होता है।
कंपनी की अकाउंटिंग पॉलिसीज कौन सी हैं, क्या है, अकाउंटिंग एस्टिमेट्स क्या है, ड्यूरिंग ईयर चेंजेस वगैरह हुई हैं, डेप्रिसिएशन रेट क्या है, ठीक है, वगैरह वगैरह सारी इंफॉर्मेशन हमें अकाउंट्स एंड फाइनेंस डिपार्टमेंट से मिलते हैं। आईटी डिपार्टमेंट से पता चलेगा ड्यूरिंग ईयर कोई न्यू सिस्टम लॉन्च किया है या एग्जिस्टिंग सिस्टम में कोई चेंजेस की है, ठीक है, क्योंकि एक तो ये कि अगर कोई वेबसाइट वगैरह या कोई आईटी सिस्टम लॉन्च किया है तो उसकी कॉस्ट सही कैपिटलाइज हुई है कि नहीं, वो हमारे लिए रेलिवेंट होता है, क्योंकि आपको पता है आईटी सिस्टम जो है ना उनकी कॉस्ट सिग्निफिकेंट होती है, बाज़ औक़ात मिलियंस में इनकी कॉस्ट होती है। और दूसरा सम टाइम ऐसा होता है कि आईटी डिपार्टमेंट में अगर कोई चेंजेस की जाएं तो उनकी वजह से ट्रांजैक्शंस में कोई ना कोई एरर्स आने का खतरा होता है। इसीलिए अगर आईटी डिपार्टमेंट में सिग्निफिकेंट चेंजेस हों तो हम खास तौर पे ध्यान रखते हैं कि इसकी वजह से कोई ट्रांजैक्शन तो गलत रिकॉर्ड नहीं होगी। रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट, कौन से प्रोजेक्ट चल रहे हैं, कितने कैपिटलाइज किए हैं एक्सपेंसेस, जो एक्सपेंसेस कैपिटलाइज किए हैं क्या वो सही क्राइटेरिया मीट करते हैं कि नहीं, ये इनटेंजिबल एसेट्स से रिलेट करते हैं। I S thirty eight, हाँ जी बिल्कुल, उसमें क्राइटेरिया भी है, कोई क्राइटेरिया याद है आपको? चलें ठीक है, जो भी क्राइटेरिया ठीक है। अच्छा चलिए, ये डिपार्टमेंट्स क्लियर हो गया आपको। हर डिपार्टमेंट ने कुछ आगे फर्दर सपोर्ट स्टाफ रखा होता है, जैसे फाइनेंस डिपार्टमेंट ने सीएफओ ने आगे सपोर्ट डिपार्टमेंट सपोर्ट स्टाफ रखा होगा। ये सपोर्ट स्टाफ में कौन कौन से लोग शामिल हो सकते हैं? बहुत से, फॉर एग्जांपल कैशियर होगा जो कैश में लेन देन कर रहा होगा, इन्वेंट्री मैनेजर होगा जो इन्वेंट्री को संभाल रहा होगा, अकाउंट्स क्लर्क होगा जो कि अकाउंटिंग वगैरह कर रहा होगा, और भी बहुत से लोग होंगे। इसी तरह बाकी डिपार्टमेंट्स में भी डिफरेंट स्टाफ अपॉइंट किए गए होंगे। ये हायरार्की समझ आई आपको? डायरेक्टर्स के अंडर सीईओ और डिपार्टमेंटल हेड, डिपार्टमेंटल हेड के under CFO, departmental head CFO है, इसके अंडर अदर स्टाफ। अब सुनिए, ऑडिट में कुछ टर्म्स यूज होती हैं, तीन टर्म्स यूज होती हैं, एम्प्लॉय, मैनेजमेंट और those charge with governance. Employee से मुराद ये लोग होते हैं, ये जूनियर, मोस्ट जूनियर लेवल पे जो लोग काम कर रहे होते हैं। मैनेजमेंट से मुराद वो लोग होते हैं जो कि पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन वगैरह करते हैं, डे टू डे मैनेजमेंट जिनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। जैसे हर डिपार्टमेंट का हेड, हर डिपार्टमेंट का जो हेड होगा उसे कहते हैं मैनेजमेंट, और उस डिपार्टमेंटल हेड के अंडर जो लोग काम कर रहे होंगे उन्हें कहते हैं एम्प्लॉय। और डिपार्टमेंटल हेड के ऊपर डायरेक्टर्स कंट्रोल कर रहे होंगे इन सबको, और डायरेक्टर्स ने अपना एक रिप्रेजेंटेटिव सीईओ अपॉइंट किया होता है, ठीक, सीईओ अपॉइंट किया होता है। बेसिकली सीईओ, ये, ये सारे डिपार्टमेंटल हेड है, ये सीईओ को रिपोर्ट करते हैं और सीईओ फिर डायरेक्टर्स को रिपोर्ट करता है। अब यहां पे थोड़ा सा इख्तलाफ है लॉ का और ऑडिट का। लॉ ये कहता है कि सी, सीईओ की पोजीशन की वजह से CEO is a director, लॉ ये कहता है। लेकिन ऑडिट ये कहता है, ऑडिटिंग स्टैंडर्ड ये कहते हैं, सीईओ चूँकि डे टू डे बेसिस पे बिजनेस में मौजूद होता है, बिजनेस को मॉनिटर कर रहा होता है, ये मैनेजमेंट का पार्ट है। मैनेजमेंट में जो हाईएस्ट पर्सन, हाईएस्ट अथॉरिटी है ना, वो सीईओ है। तो याद रखें, ऑडिट के पेपर में आपने सीईओ को किसका पार्ट समझना है? मैनेजमेंट का, डायरेक्टर का पार्ट नहीं समझना। हालांकि लॉ में कुछ और कहा जाता है। यहां तक क्लियर? अब ये आपके सामने तीनों टर्म समझ आ गए। अच्छा, अब डायरेक्टर्स जो हैं, डायरेक्टर्स, इन्होंने, इनका काम क्या, डायरेक्टर डेली बेसिस के ऊपर बिजनेस में आते हैं? नहीं, आपको पता है ये महीने, दो महीने, तीन महीने के बाद एक मीटिंग करते हैं, आके डिसीजन मेकिंग करते हैं, फैसले करते हैं और बाद में फिर मैनेजमेंट से कहते हैं आप तीन महीने इसके ऊपर एग्जीक्यूट करें। अब डायरेक्टर्स या बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो है ये तीन महीने के लिए बिजनेस से एब्सेंट हो गए, ठीक, लेकिन ये चाहते हैं कि हम, हम जा तो रहे हैं। अब मैं आगे फर्दर ना ये सीईओ को मिट कर रहा हूं, इसकी डिस्कशन नहीं करूंगा, क्योंकि बार बार मैनेजमेंट एंड सीईओ, मैनेजमेंट ये कहना ना बार बार जरा डुप्लीकेशन हो जाती है। सिर्फ मैनेजमेंट का वर्ड बोलूंगा, आपने अंदाजा लगा लेना सीईओ शामिल है। डायरेक्टर्स ने मैनेजमेंट की जिम्मेदारी लगा दी कि आपने बिजनेस को संभालना है, हम घर जा रहे हैं, महीने दो महीने तीन महीने के बाद आएंगे। लेकिन डायरेक्टर्स को खतरा है कि कहीं हमारे पीछे ये कोई लोग गड़बड़ ना कर दे, कोई फ्रॉड करके भाग ना जाए। इसीलिए किसी एक बंदे को परमानेंट, किसी डिपार्टमेंट को परमानेंट डेली बेसिस पे मौजूद होना चाहिए कंपनी के अंदर, और उसकी जिम्मेदारी कोई काम करना नहीं हो, बल्कि दूसरों के काम को चेक करना वो ठीक काम कर रहे हैं कि नहीं, और अगर कोई रूटीन नेचर के मसले मसाइल है तो रिपोर्ट बना के मंथली हमें पहुंचा दिया करें। लेकिन अगर कोई ज्यादा सेंसिटिव बड़ा गड़बड़ वाला मसला है तो इमीडिएटली हमें रिपोर्ट कर दें। तो किस, क्या आप समझते हैं कि किसी एक डिपार्टमेंट की, किसी एक पर्सन की जरूरत है ऑर्गेनाइजेशन में जो डायरेक्टर्स के बिहाफ पे बाकी लोगों को ऑब्जर्व करे और अगर कोई गड़बड़ है तो वो रिपोर्ट कर दे। ठीक, जिस तरह जैसे सूबे के मामलात वो तो चीफ मिनिस्टर ने संभालने हैं, ठीक है, फैसले तो वही करने। गवर्नर का क्या काम होता है भला? चेक करना कि सही काम कर रहा है कि नहीं, अगर नहीं कि सही काम कर रहा तो रिपोर्ट करना आगे। एग्जैक्टली उसी तरह इन लोगों का काम गवर्नर का, ये चीफ मिनिस्टर का रोल नहीं, ये खुद से कोई काम नहीं करेंगे। ये जो डिपार्टमेंट आएगा इसे कहते हैं इंटरनल ऑडिट डिपार्टमेंट। इसे क्या कहते हैं? Internal audit department. इसको अपॉइंट कौन करता है? डायरेक्टर। ये खुद से कोई काम नहीं करते, लेकिन दूसरों के काम को चेक करते हैं और अगर कोई गड़बड़ नजर आए तो डायरेक्टर्स को रिपोर्ट कर देंगे। इसे इंटरनल ऑडिट फंक्शन या इंटरनल ऑडिट डिपार्टमेंट कहते हैं। बताइए ये सारा स्ट्रक्चर समझ आ गया आपको, कौन सा डिपार्टमेंट किस जगह पे फिट है? चलिए अब आपको कंसेप्ट बिल्डिंग की तरफ लेके चलता हूं। तीन टर्म, सबसे पहले तीन टर्म समझाने थे मैंने आपको। एक कहानी शुरू हुई थी टीसीडब्ल्यूजी से, यानी those charge with governance, लेकिन मैंने आपको दूसरी टर्म भी समझा रहा हूं। एम्प्लॉय, एम्प्लॉय से मुराद कौन है? मोस्ट बेसिक लेवल पे जो काम करते हैं लोग, इनसे ऊपर डिपार्टमेंटल हेड, उनको क्या कहते हैं? मैनेजर। मैनेजमेंट से ऊपर जो डायरेक्टर्स हैं इनको कहते हैं those charge with governance. Those वो लोग जिनकी जिम्मेदारी है गवर्नेंस, गुड गवर्नेंस कंपनी के अंदर, इनकी जिम्मेदारी है कंपनी के अंदर गुड गवर्नेंस रहे, कंपनी के स्ट्रेटेजिक डायरेक्शन, अकाउंटेबिलिटी, कंपनी के स्ट्रेटेजिक मामलात, ये सारे ये लोग देखते हैं।
और चूंकि इंटरनल ऑडिट डिपार्टमेंट या इंटरनल ऑडिट फंक्शन भी इन्हीं लोगों ने स्टैब्लिश किया होता है, इसीलिए उसको भी समटाइम हम दो साहब गवर्नेंस का ही हिस्सा मानते हैं कि ये दो साहब गवर्नेंस का ही हिस्सा।
मैनेजमेंट में नहीं आता
नहीं, इंटरनल ऑडिट डिपार्टमेंट मैनेजमेंट में नहीं आएगा वो दो, क्योंकि दो साहब गवर्नेंस और मैनेजमेंट से उसका ताल्लुक ही कोई नहीं है। वो तो दो साहब गवर्नेंस ने अपॉइंट किया है, उनको रिपोर्ट कर रहा है, वो दो साहब गवर्नेंस में आएगा। यहां तक क्लियर? चलिए अब मुझे ये बताइए, दो चाबी गवर्नेंस के टर्म समझ आ गई। अब जहां जहां लिखा होगा मैनेजमेंट एंड दो चाबी गवर्नेंस, तो आपको समझ लग जाएगी कि मैनेजमेंट का मतलब डिपार्टमेंटल हेड सारे, दो चाबी गवर्नेंस का मतलब प्लस डायरेक्टर्स भी शामिल हैं। और internal audit, internal audit department भी कहते हैं इसे, समटाइम ऑडिट कमेटी भी कहते हैं। थोड़ा सा फर्क है दोनों में, लेकिन हम अपने सब्जेक्ट की हद में कोई हद तक कोई फर्क नहीं रखते, ऑडिट कमेटी भी कहते हैं। अब आपसे कुछ एडवांस टॉपिक्स के क्वेश्चन पूछूं। हालांकि अगर आप दो चाबी गवर्नेंस के टर्म ना ये आधे मिनट में भी बताई जा सकती थी। मैं आपसे कहता भाई दो चाबी गवर्नेंस का मतलब क्या, डायरेक्टर्स, मतलब तो वही है। सारी कहानी आपके सामने क्यों खोल के रखी? क्योंकि कुछ एडवांस कंसेप्ट्स है जो मैंने रिलेट करवाने थे, अब वो मैं आपसे करवा रहा हूं वन बाय वन। मेरा पहला क्वेश्चन, हमारा एक टॉपिक है फ्रॉड का, उसमें डिस्कशन करता है कि विद इन the company अगर फ्रॉड हो तो ऑडिटर को क्या करना चाहिए, किसको रिपोर्ट करना चाहिए। अब आप बताइए, अगर फ्रॉड में एम्प्लॉय इन्वॉल्व है, ऑडिटर को किसको रिपोर्ट करना चाहिए? मैनेजमेंट को। शाबाश। वहां पे वो कहते हैं एक स्टेप हायर को रिपोर्ट करें। जाओ, एम्प्लॉय फ्रॉड में इन्वॉल्व है, किसको रिपोर्ट करें? मैनेजमेंट फ्रॉड में इन्वॉल्व है, किसको रिपोर्ट करें? दो साहब गवर्नेंस। और अगर दो साहब गवर्नेंस इन्वॉल्व है फिर शेयर होल्डर्स को या रेगुलेटरी अथॉरिटीज को। चलिए, ये फ्रॉड वाला तो एक बेसिक कंसेप्ट हमें क्लियर हो गया कि कम्युनिकेशन का रूल क्या है, एक स्टेप ऊपर कम्युनिकेट करना। जो बंदा फ्रॉड में इन्वॉल्व है उसे एक स्टेप, कम से कम एक स्टेप ऊपर वाले को कम्युनिकेट।
सर, अगर डायरेक्टर्स को आउट करते हैं तो ये डायरेक्टर के अंडर ही आएगा, कैसे बताएगा उनको शेयर होल्डर्स को?
नहीं, ये नहीं, एक मिनट आ रही है, ये मैं एक्सटर्नल ऑडिटर की बात कर रहा हूं। यानी एक्सटर्नल ऑडिटर को अगर कोई फ्रॉड सामने नजर आए एक्सटर्नल ऑडिटर को, तो वो किसको कम्युनिकेट करेगा? एक स्टेप हायर। इंटरनल ऑडिटर की बात नहीं कर रहा। भाई ने कहा कि सर वो इंटरनल ऑडिटर को अगर फ्रॉड नजर आया डायरेक्टर्स का, तो वो तो, तो डायरेक्टर के अंडर ही काम करें, उनको थोड़ी बताएंगे, या वो तो उनकी इंस्ट्रक्शन के मुताबिक ही काम करेंगे, वो बात ठीक है, ठीक है, लेकिन हम किसके पॉइंट ऑफ से बात, अच्छा ये जहन में रखिएगा। अब दो टर्म्स आपके सामने आ गई हैं, एक है एक्सटर्नल ऑडिटर, एक है इंटरनल ऑडिटर। जब मैं सिर्फ वर्ड ऑडिटर यूज करूंगा ना, हमेशा इससे मुराद एक्सटर्नल ऑडिटर होगा, ये जहन में रखिएगा। फ्रॉड का कंसेप्ट क्लियर हो गया, आगे चलते हैं एविडेंस। मेरा क्वेश्चन यह है, क्या एविडेंस सिर्फ सिंगल सोर्स से हासिल किया जा सकता है या अदर सोर्सेज से भी हासिल किया जा सकता है? बिल्कुल, एक स्टैंडर्ड है एविडेंस का, वो बताता है कि evidence within the organisation other sources से भी हासिल किया जा सकता है। अब अगर आपसे कोई पूछे कि बताइए विद इन the organisation कौन कौन से अदर सोर्सेज हैं और उनसे क्या क्या एविडेंस हासिल किया जा सकता है, तो आप बता देंगे। ये अभी हमने जो चीजें डिस्कस की थी, ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट से क्या इंफॉर्मेशन मिलेगी, किस काम आएगी, मार्केटिंग से क्या मिलेगी इंफॉर्मेशन, लीगल वगैरह। चलिए, एविडेंस, सोर्सेज ऑफ एविडेंस वाला कंसेप्ट भी डिस्कस कर लिया हमने।
आगे इंटरनल वर्सेस एक्सटर्नल ऑडिटर, आगे चल के एक चैप्टर पढ़ना है हमने जिसमें इंटरनल और एक्सटर्नल का फर्क आएगा। इंटरनल ऑडिटर एक्सटर्नल ऑडिटर में क्या फर्क है। लेकिन अगर आपने इस चार्ट को अच्छे तरीके से समझ लिया तो आप अभी भी बता सकते हैं। जैसे मेरा पहला क्वेश्चन, बताइए इंटरनल ऑडिटर को कौन अपॉइंट करता है और एक्सटर्नल ऑडिटर को कौन अपॉइंट? अच्छा बताइए एक्सटर्नल ऑडिटर किसको रिपोर्ट करता है? शेयर होल्डर्स को। इंटरनल ऑडिटर किसको रिपोर्ट करता है? डायरेक्टर्स को। ठीक है। अच्छा बताइए क्या external auditor independent of entity है? Entity means company, independent of company है? यस, एक्सटर्नल ऑडिटर है। एक्सटर्नल ऑडिटर। क्या internal auditor independent of entity है? नहीं, internal auditor independent of entity नहीं है, वो डायरेक्टर्स के अंडर काम कर रहा है। वो मैनेजमेंट से तो इंडिपेंडेंट है, वो मैनेजमेंट से तो अलहदा है, लेकिन कंपनी से इंडिपेंडेंट नहीं है। ये बात समझ आ रही है? मैनेजमेंट से इंडिपेंडेंट है, कंपनी से इंडिपेंडेंट नहीं है। अगर आपसे कहे कि ये एक इंटरनल ऑडिट डिपार्टमेंट की इंफॉर्मेशन हम शेयर कर रहे हैं, आप बताइए ये एक इफेक्टिव इंटरनल डिपार्टमेंट है कि नहीं। अब वो इंफॉर्मेशन क्या है? पहली इंफॉर्मेशन, इंटरनल ऑडिट डिपार्टमेंट का जो चीफ है वो और सीएफओ ये बचपन के दोस्त हैं। बताइए इंटरनल ऑडिट डिपार्टमेंट इफेक्टिव है? क्यों इफेक्टिव नहीं है? क्योंकि वो इंडिपेंडेंट ऑफ मैनेजमेंट नहीं है, वो तो इंडिपेंडेंट मैनेजमेंट का एक तरह से रिश्तेदार बन गया। अगर आपसे कहे कि इंटरनल ऑडिट डिपार्टमेंट की जो रिपोर्ट बनती है ना मंथली, वो डायरेक्टली डायरेक्टर्स के पास नहीं जाती, पहले सीएफओ के पास जाती है, सीएफओ उसमें कांट छांट करता है, फिर उसके बाद डायरेक्टर के पास जाती है। बताइए इंटरनल ऑडिट डिपार्टमेंट इफेक्टिव है? नहीं है, क्योंकि इंटरनल ऑडिट डिपार्टमेंट को रिपोर्टेबल टू डायरेक्टर होना चाहिए, रिपोर्टेबल टू मैनेजमेंट नहीं होना चाहिए। अगर आपको किसी केस स्टडी में कहे कि इंटरनल ऑडिट डिपार्टमेंट का काम है कि उसने सेल इनवाइसेस अप्रूव करनी है, तो क्या इंटरनल ऑडिट डिपार्टमेंट इफेक्टिव है? नहीं, ये काम तो मैनेजमेंट का है। अगर इंटरनल ऑडिट डिपार्टमेंट मैनेजमेंट वाला काम करेगा तो फिर उसको चेक कौन करेगा? उसे तो ये देखना चाहिए कि ट्रांजैक्शन अप्रूव हो रही है कि नहीं हो रही, उसे ये ट्रांजैक्शन को अप्रूव थोड़ी करना चाहिए। इंटरनल और एक्सटर्नल में फर्क समझ आ रहा है? चलिए आगे चलते हैं। फिर एक और कंसेप्ट है हमारा, ये थोड़ा सा टेक्निकल है, risk at financial statement level और रिस्क एट असर्शन लेवल। कुछ चीजों का इंपैक्ट होता है सिंगल, कुछ चीजों का इंपैक्ट होता है मल्टीपल। छोटी सी एग्जांपल लेते हैं। अगर क्लास में एक स्टूडेंट लेट आया पांच मिनट, ठीक, तो बताइए कितना नुकसान हुआ उसका? पांच मिनट का। और अगर क्लास में एक टीचर लेट आया पांच मिनट, कितना नुकसान हुआ? वो पांच मिनट का नहीं हुआ, वो पांच सौ मिनट का नुकसान हुआ, क्योंकि उसका इफेक्ट सारे स्टूडेंट पे पड़ेगा, उसका इफेक्ट सारे स्टूडेंट। तो उसी तरह फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में भी कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिनका इफेक्ट सिंगल एरिया पे पड़ता है, कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिनका इफेक्ट मल्टीपल एरियाज पे पड़ता है। जैसे अगर मैं आपसे कहूं इन्वेंट्री मैनेजर चोर है, आपका रिस्क बढ़ जाएगा कि कम होगा? आपको पता चले जिसके खिलाफ एक एफआईआर दर्ज हुई है पिछली कंपनी में जहां पे काम किया था उन्होंने करवाई है, रिस्क बढ़ गया कि कम हुआ? बताइए, एक स्पेसिफिक एक आधे एरिया में कि बहुत से एरियाज में? क्योंकि एक ही इन्वेंट्री में उसको लगाया, वो गड़बड़ करेगा, इन्वेंट्री में करेगा। और अगर आपको पता चले सीएफओ के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाई गई है मनी लॉन्ड्रिंग के, फ्रॉड के, अब रिस्क बढ़ेगा कम होगा? बढ़ेगा। किसी एक एरिया में कि बहुत से एरियाज में? क्योंकि आपको पता है सीएफओ के अंडर पूरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट तकरीबन, अगर ये फ्रॉड करना चाहे तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट के किसी भी एरिया में कर सकता है, सारे एरियाज इसके अंडर है। जबकि इन्वेंट्री वाला अगर फ्रॉड करना भी चाहे तो सिर्फ इन्वेंट्री में ही कर सकता है, बाकी एरियाज में तो उसको घुसने भी नहीं दिया जाएगा। वो कैशियर के पास जाके बैठे, कैशियर कहेगा भागो भाई मेरे कैश को क्यों हाथ लगा रहे हो, भागो, अपनी इन्वेंट्री को जाके गिनो। तो सुन लें, अगर किसी एम्प्लॉय में कोई प्रॉब्लम है तो ये है risk at assertion level. Risk assertion का मतलब होता है, फिलहाल समझ लीजिए कोई स्पेसिफिक एरिया, यह है रिस्क एट असर्शन लेवल। और अगर मैनेजमेंट लेवल पे प्रॉब्लम है तो ये है risk at financial statement level. चलें, अगर ये मुश्किल लग रहा है ना रिस्क एट असर्शन लेवल और फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल, तो ये याद रख लें, छोटा रिस्क और बड़ा रिस्क। ठीक है, छोटा रिस्क कौन सा है जो स्पेसिफिक एरिया को अफेक्ट करता है, बड़ा रिस्क कौन सा है? अगर छोटा रिस्क होगा रिस्क एट असर्शन लेवल, हमने उसको एड्रेस करना है कि नहीं एज ऑडिटर? करना है कि नहीं? उसको करना है। और अगर risk at financial statement level होगा, उसको एड्रेस करना है कि नहीं? उसको भी करना है, दोनों को करना है। तो सवाल यहां पे ये ज़हन में पैदा होता है, अगर दोनों तरह के रिस्क को एड्रेस करना है तो दोनों की अलग-अलग क्लासिफिकेशन हमें बताने की जरूरत क्या थी? वो इसलिए कि एड्रेस दोनों को करना है, लेकिन दोनों को एड्रेस करने की अप्रोच डिफरेंट है। Risk at assertion level address किसी और तरीके से होता है, risk at financial statement level address किसी और तरीके से होगा। हाँ जी बिल्कुल, आगे कम्युनिकेशन में भी आ सकता है। अच्छा चलिए, अगर आपको ये कंसेप्ट समझ, क्योंकि ये थोड़ा सा टेक्निकल कंसेप्ट है तो उसमें मैं वैसे तो आगे डिस्कस करना है हमने, लेकिन फिर भी एक एग्जाम्पल आपके साथ शेयर करता हूं, आप बताइएगा ये कौन सा रिस्क है। फर्ज कीजिए आपको पता चला कि कंपनी की पॉलिसी है कि जो सेल्स करता है ना स्टाफ, यानी आपको घर घर जाके बेच रहे होते हैं, कभी शैम्पू कभी साबुन घर घर जाके बेच रहे होते हैं सेल्स स्टाफ, जो सेल्स स्टाफ जितनी सेल करेगा उसे टेन परसेंट कमीशन दिया जाएगा। अब इसमें क्या रिस्क है कि वो सेल्स स्टाफ सेल्स को ओवरस्टेट करने की कोशिश करे, क्योंकि जितनी ज्यादा सेल्स होगी उनको कमीशन उतना ज्यादा मिलेगा, ये भी रिस्क है। दूसरी बात आपको पता चली कि कंपनी के सीएफओ को भी ये ऑप्शन पॉलिसी में लिखा गया है कि जितना प्रॉफिट होगा उसको भी टेन परसेंट बोनस मिलेगा।
इधर रिस्क है, इधर भी है, क्योंकि सीएफओ की कोशिश होगी कि प्रॉफिट ज्यादा से ज्यादा हो, जितना प्रॉफिट ज्यादा होगा उतना ही इसको कमीशन मिलेगा। ये दो इश्यूज आ गए, बताइए दोनों रिस्क हैं, कौन सा रिस्क एट असर्शन लेवल है? सेल्स वाला, क्योंकि उसमें गलती का चांस सिर्फ एक ही एरिया पे है, सेल्स पे। लेकिन जो सीएफओ वाला है, प्रॉफिट वाला, ये risk at financial statement level, क्योंकि इसमें सीएफओ का जहां पे दाव चला वो चलाएगा, वो कोई भी इनकम होगी उसको ओवरस्टेट करने की कोशिश करेगा, वो कोई भी एक्सपेंस होगा उसको अंडरस्टेट करने की कोशिश करेगा, वो कोई भी एसेट होगा उसको ओवरस्टेट करने की कोशिश करेगा, वो कोई भी लायबिलिटी होगी उसको अंडरस्टेट करने की कोशिश करेगा।
सर एक क्वेश्चन है।
जी एक मिनट ठहरिए, मैं सिर्फ कंक्लूड कर लूं, सिर्फ एक आधे मिनट के बाद कंक्लूड करके क्वेश्चन लेता हूँ। भाई ये बात समझ आ गई। तो risk at financial statement level और रिस्क एट असर्शन लेवल में फर्क समझ आ गया आपको, और ये भी पता चल गया कि दोनों को हमने डिफरेंट वे में एड्रेस करना है। चलिए ये था हमारा कंसेप्ट। बेसिकली तो हमने एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क में जो टर्म यूज हुई है दो चार इसको समझना था, लेकिन इसको बहाना बना के मैंने कुछ और भी बहुत से कंसेप्ट इकट्ठे करके आपके सामने रख दिए। क्लियर हो गए? चलिए अब अगर कोई क्वेश्चन है तो वन बाय वन पूछ लीजिए। जी पहले ये फिजिकल क्लास में पूछ रहे थे, फिर मैं हाइब्रिड की तरफ आता हूँ। फिजिकल में कोई क्वेश्चन है तो पूछ लें।
सर इसमें रिस्पॉन्सिबल पार्टी फिर कौन होगी? जहाँ पे हमें इस अगर यहाँ पे हमें कोई हाँ ऑडिट।
जी उन्होंने कहा कि सर इसमें रिस्पॉन्सिबल पार्टी कौन होगी? हमने five elements of assurance engagement study किए थे ना, तो रिस्पॉन्सिबल पार्टी इसमें रिस्पॉन्सिबल पार्टी आपको याद है क्या था? मैनेजमेंट। मैनेजमेंट, ठीक है। इसमें मैनेजमेंट कौन से लोग हैं? क्या सिर्फ अकाउंट्स एंड फाइनेंस डिपार्टमेंट का हेड है? ये, ये तो है ही है मैनेजमेंट। इन सारे डिपार्टमेंट्स के जो हेड हैं ये भी मैनेजमेंट की डेफिनेशन में शामिल है और ये भी रिस्पॉन्सिबल पार्टी। और क्या डायरेक्टर्स ये रिस्पॉन्सिबल पार्टी में शामिल हैं? यस, डायरेक्टर भी रिस्पॉन्सिबल पार्टी में शामिल। लेकिन याद रखिए प्रैक्टिकली डायरेक्टर्स खुद का फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स नहीं बना रहे होते, लेकिन ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं, रिस्पॉन्सिबल होते हैं कि इन्होंने बाकी लोगों से काम लेना है। तो जैसे अगर मुझे ये बताइए, अगर कोई टीचर सही सब्जेक्ट नहीं पढ़ाता, प्रिंसिपल साहब रिस्पॉन्सिबल हैं कि नहीं? क्यों? सब्जेक्ट उन्होंने तो नहीं पढ़ाना था, लेकिन ओवरऑल रिस्पॉन्सिबिलिटी तो उनकी है ना। टीचर को तो उन्होंने सेलेक्ट करना था, सिस्टम तो उन्होंने डिजाइन करके देना था, उसकी मॉनिटरिंग इंश्योर करनी थी। तो इसीलिए रिस्पॉन्सिबल पार्टी में ये सीएफओ और दूसरे डिपार्टमेंट हेड तो आएंगे आएंगे, मैनेजमेंट है, लेकिन दो चार भी गवर्नेंस को भी कवर किया जाता है क्योंकि इनकी भी अल्टीमेट रिस्पॉन्सिबिलिटी है इनके ऊपर नजर रखना। इसीलिए अगर आप नोट करें एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क कह रहा है, यह है framework adopted by management and दो चार एंड दो चार गवर्नेंस क्यों लिखा? डायरेक्टली तो उन्होंने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स नहीं बनानी, डायरेक्टली तो फ्रेमवर्क इन्होंने नहीं अडॉप्ट करना, वो तो मैनेजमेंट ने ही करना है, लेकिन चूंकि इनके सुपरविजन इनकी जिम्मेदारी है, इसीलिए मैनेजमेंट ये दो चाबी गवर्नेंस में इन्वॉल्व होता है। क्लियर जी? और कोई क्वेश्चन? जी
तो आपने कहा था कि अगर एम्प्लॉय लेवल पे कोई फ्रॉड हो रहा है तो उसको मैनेजमेंट को एड्रेस लेकिन हमने तो पढ़ा था लाइक ऑडिटर सीधा शेयर होल्डर को एड्रेस करेगा।
नहीं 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 नहीं, हमने ये कभी नहीं पढ़ा। इनका क्वेश्चन ये है कि सर आपने, अ, कहा है कि अगर कहीं फ्रॉड सामने आता है तो कम से कम एक लेवल ऊपर रिपोर्ट करना होता है, यानी एम्प्लॉई का फ्रॉड मैनेजमेंट को, मैनेजमेंट का डायरेक्टर को। तो हमने तो ये पढ़ा हुआ शायद कहीं कि फ्रॉड सारे डायरेक्ट शेयर होल्डर को रिपोर्ट करने होते हैं। नहीं, वो होते हैं फ-, वो फ्रॉड जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट को इफेक्ट कर रहे होते हैं और जो वो, वो कम्युनिकेट करना, लेकिन याद रखें हमने विद इन दी ऑर्गेनाइजेशन भी कम्युनिकेट करना है, वो तो एंड में करना ही करना है। मुझे आपके क्वेश्चन में ना सिर्फ एक लफ्ज डायरेक्ट पे एतराज है कि कोई भी फ्रॉड हो डायरेक्ट शेयर होल्डर्स को रिपोर्ट करना, नहीं, शेयर होल्डर्स को रिपोर्ट जरूर करना है, इस बात में मैं आपके साथ एग्री करता हूं, लेकिन डायरेक्ट नहीं, स्टेप बाय स्टेप। ठीक है, पहले एम्प्लॉय का फ्रॉड मैनेजमेंट को, मैनेजमेंट का, हाँ, फिर उस तरीके से, ठीक है, रिपोर्ट करते हैं लेकिन डायरेक्टली नहीं। जी, क्या internal auditor, uh, assurance engagement perform कर सकता है? नहीं कर सकता। इसकी रीजन बताइए, क्या रीजन, क्यों नहीं कर सकता? इंडिपेंडेंट नहीं है वो, इंडिपे-, सिर्फ एक यही रीजन है, इंडिपेंडेंट नहीं।
इसमें भी दूसरी पार्टी वाला कंसेप्ट
तो इसमें थ्री पार्टी, इसमें थ्री पार्टीज हैं ही नहीं, इसमें ऑडिटर तो नहीं, ये डायरेक्टर और इंटरनल ऑडिट इनको एक पार्टी समझे, बल्कि मैनेजमेंट को भी एक पार्टी समझे। ये सारी की सारी जो है ना, यहां से लेके नीचे तक सारी ये एक पार्टी समझे, शेयर होल्डर्स दूसरी पार्टी है और एक्सटर्नल ऑडिटर तीसरी पार्टी है, वो शो ही नहीं करवाई यहाँ पे।
सर कहीं और कर सकते हो?
क्या इंटरनल ऑडिटर अगर चार्टर्ड अकाउंटेंट है वो किसी और कंपनी में इंश्योरेंस एंगेजमेंट, अगर वो उस कंपनी से इंडिपेंडेंट है तो फिर कर सकता है। एक बंदा एक से ज्यादा काम याद रखे कर सकता है, ठीक है। एडवांस लेवल पे हमारी एक चैप्टर है लीगल रिक्वायरमेंट्स का, उसमें कुछ केस स्टडीज में वो ये भी पूछ लेता है कि एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है, वो एक फर्म में पार्टनर है, वो दूसरी फर्म में भी पार्टनर है, इस फर्म में कोई गड़बड़ है जिसकी वजह से ये क्लाइंट ऑडिट नहीं कर सकती, क्या दूसरी फर्म जिसमें कोई गड़बड़ नहीं है वो वहां पे पार्टनर वहां पे कर सकता है ऑडिट? तो इसका जवाब होता है बिल्कुल कर। अगर गड़बड़ इस पार्टनर की वजह से नहीं है ना तो फिर ये दूसरी जगह पे जाके कर। अगर गड़बड़ इस पार्टनर की वजह से है तो ये दस फर्म्स भी घूम लेगा ना, तो दस की दस फर्म्स में अपॉइंटमेंट नहीं हो सकते, ठीक है। तो ये एक याद रखिएगा, एक बंदा एक से ज्यादा जगह पे काम कर सकता है, क्लियर। अच्छा, हाइब्रिड में अगर कोई क्वेश्चन है तो पूछ लीजिए, हाइब्रिड वाले स्टूडेंट।
फिर वो आपने जो सेल्स की एग्जांपल दी थी कि अ, जितनी ज़्यादा सेल्स होंगी तो उतनी लोअर शेयर करेगा। इसमें सेल्स का एरिया भी इफेक्ट होता है और कमीशन का एरिया भी इफेक्ट होता है, तो ये दो एरिया इफेक्ट हो गए तो उसकी वजह से।
जी जी बिल्कुल, बट ठीक है, समझ गया मैं, समझ गया, समझ गया। अब असल में टाइम कम है, सवाल उन्होंने ऐसा कर दिया कि दिल कर रहा है ज़रा उसका आंसर एक्सप्लेन करूं डिटेल में, लेकिन बहरहाल फिलहाल भाई, फिलहाल आपके क्वेश्चन का मैं आंसर ब्रीफली कर रहा हूँ, बाद में किसी चैप्टर में डिटेल आंसर इसका बताऊंगा। आपका क्वेश्चन मैं सबके लिए रिपीट कर रहा हूँ। क्वेश्चन उन्होंने ये पूछा, सर आपने कहा अगर एक आधे एरिया पे इफेक्ट हो वो है असर्शन लेवल, और बहुत से एरियाज पे इफेक्ट हो फाइनेंशियल। तो अगर सेल्स में गड़बड़ हो वो तो डेटर्स को भी इफेक्ट करेगा, वो तो प्रॉफिट को भी इफेक्ट करेगा, वो तो कमीशन को भी इफेक्ट करेगा। तो ये, अ, असर्शन लेवल तो ना, ये तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल हुआ। कंसेप्चुअली उन्होंने बिल्कुल ठीक पूछा, सही सोचा, सही जवाब दिया। लेकिन याद रखिए हमारा अकाउंटिंग सिस्टम चलता है डबल एंट्री सिस्टम, और डबल एंट्री सिस्टम में लाजिम है कि एक ट्रांजैक्शन कम से कम भी ना, कम से कम भी दो एरियाज को जरूर इफेक्ट करेगी। एक ट्रांजैक्शन कम से कम भी दो एरियाज को जरूर। तो जब हम कहते हैं ना कि उसका इफेक्ट सिंगल एरिया पे है, तो उससे मुराद उस डायरेक्ट एरिया में है। आगे जो कॉन्सिक्वेंशियल इंपैक्ट आता है ना वो कंसीडर नहीं करते। कॉन्सिक्वेंशियल इंपैक्ट समझ रहे हैं आप? उस एक रीजन की वजह से, जैसे अगर आप सेल्स में एक रुपए की ओवर स्टेटमेंट कर दें, तो अगर आप कंसेप्चुअली सोचें उसकी वजह से ग्रॉस प्रॉफिट भी चेंज हो गया, नेट प्रॉफिट भी चेंज हो गया, करंट एसेट डेटर भी चेंज हो गए, प्रोविजन फॉर बैड डेट भी चेंज हो गई, कमीशन भी चेंज हो गया, लेकिन ये सारे के सारे कॉन्सिक्वेंशियल इंपैक्ट है, यानी टोटल आ रहा है। समझ रहे? एक चीज की वजह से जो दूसरे इफेक्ट होते हैं ना उसको हम सिंगल इफेक्ट ही लेते हैं, ये ज़हन में रखिएगा, उसको हम सिंगल। तो अगर सेल्स की वजह से, सेल्स के गलत होने की वजह से आगे अगर कोई दूसरे एरियाज गलत हो रहे हैं तो उसको हम सिंगल असर्शन लेवल ही लेंगे। हाँ, अगर वो क्वेश्चन में ये कहे कि सेल इनवाइसेस की अप्रूवल नहीं हो रही, परचेज इनवाइसेस की भी नहीं हो रही, पे रोल पे की गई है उसकी भी अप्रूवल नहीं हुई, तो ये डिफरेंट ट्रांजैक्शंस हैं, ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल है। लेकिन अगर वो कहे सिर्फ पे रोल की प्रोसेसिंग ठीक नहीं हुई, तो ये असर्शन लेवल। अब इस पे रोल की वजह से हो सकता है क्रोल भी गलत हो, हो सकता है प्रॉफिट भी गलत हो, लेकिन वो उसका कॉन्सिक्वेंशियल इंपैक्ट आएगा। जी भाई क्लियर हुआ कुछ जिन्होंने क्वेश्चन पूछा था? चलिए आगे चलते हैं। आगे फर्दर बहरहाल इसको मैंने मजीद डिस्कस करना है आगे किसी फ्यूचर टॉपिक में, लेकिन फिलहाल आपको ये बता दिया कि अगर सेल्स ए-, एक रुपये से ओवर स्टेटेड है तो और इसकी वजह से जो चार पांच एरियाज इफेक्ट होंगे वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल नहीं कहलाएगा, असर्शन लेवल ही रहेगा। जी,
सर ऑडिट में फ्रॉड के अलावा फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी स्टेटमेंट है, तो वो भी एक स्टेप ऊपर कम्युनिकेट होती है।
क्या ऑडिट में अगर फ्रॉड के अलावा कोई और मिस स्टेटमेंट जैसे एरर है तो क्या वो भी हमने मैनेजमेंट को कम्युनिकेट करनी होती है? इसका जवाब है यस, मैनेजमेंट को एक मौका देते हैं, ठीक है, एक मौका देते हैं, ठीक है। और वो उसका रूल भी तकरीबन यही है कि अगर एम्प्लॉय की तरफ से कोई एरर है तो मैनेजमेंट को कह दें, अगर मैनेजमेंट ठीक कर ले तो अच्छी बात है, अगर मैनेजमेंट ठीक ना करे तो फिर डायरेक्टर्स के साथ डिस्कस करते हैं, अगर डायरेक्टर्स भी ठीक ना करें फिर ऑडिट रिपोर्ट की शक्ल में उसमें भी मॉडिफाई करके शेयर होल्डर्स को देते हैं।
अगर ठीक कर लिया कम्युनिकेट करना चाहिए।
क्लियर? क्या, क्या अगर एरर को ठीक कर लिया जाए, डेप्रिसिएशन रिकॉर्ड नहीं की गई थी, हमारे कहने पे कर दी गई, तो क्या अभी शेयर होल्डर का कमेंट नहीं? अब शेयर होल्डर को हमने यही कहना है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट ठीक है, जो एरर्स ठीक हो गए वो हमने शेयर होल्डर्स को कम्युनिकेट नहीं करने।
सर
फ्रॉड करेंगे, फ्रॉड करेंगे। देखिए फ्रॉड का केस अलग है, आ, वो एरर पूछ रहे थे, उन्होंने भी एरर का क्वेश्चन उठाया था, मैंने एरर का जवाब दिया। फ्रॉड में भी कम बेश यही काम करते हैं, लेकिन फ्रॉड में हमारा कोर्स ऑफ एक्शन थोड़ा सीवियर होता है। फ्रॉड अगर ठीक कर भी लिया जाए ना, फिर भी हमने ऊपर हायर अथॉरिटी को कम्युनिकेट करना होता है। जी,
एक्सटर्नल ऑडिटर हमेशा शेयर होल्डर अपॉइंट होते हैं।
क्या एक्सटर्नल ऑडिटर हमेशा शेयर होल्डर अपॉइंट करता है? आ, तकरीबन यस, हमेशा शेयर होल्डर ही तकरीबन।
गवर्नमेंट को ऑडिट रिपोर्ट देनी होगी तो तब तो जब
नहीं, कुछ केसेस ऐसे हैं, मैंने कहा तकरीबन कुछ केसेस ऐसे हैं, आ, समझ लीजिए 5%, लेस देन 5%, जिनमें एक्सटर्नल ऑडिटर शेयर होल्डर्स के अलावा कुछ और लोग अपॉइंट कर सकते हैं। वो कौन लोग हैं, वो किन केसेस में अपॉइंट कर सकते हैं, ये भी हम पढ़ेंगे।
सर मॉडिफाइड रिपोर्ट और मॉडिफाइड ओपिनियन में कोई फ़र्क है?
और कोई क्वेश्चन? कोई क्वेश्चन नहीं। चलिए अब हम चलते हैं, ये हाइब्रिड में कोई क्वेश्चन तो नहीं है? अगर है तो पूछ लीजिए। नहीं, चलिए आगे चलते हैं। अभी तक हमने स्टडी कर लिया फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स और फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क, ठीक है। हमने 5 एलिमेंट्स ऑफ एश्योरेंस में स्टडी किए थे ना, और मैंने आपको बताया था कि आगे चल के इन्हीं 5 एलिमेंट्स को वन बाय वन हमने डिटेल में डिस्कस करना है। सब्जेक्ट मैटर को हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया और सूटेबल क्राइटेरिया को डिटेल में डिस्कस कर लिया। और लफ्ज़ सूटेबल मैंने आपको समझा दिया कि एक्सेप्टेबल होना चाहिए, अगर एक्सेप्टेबल नहीं है तो ऑडिटर उसको एंगेजमेंट को एक्सेप्ट नहीं करेगा। नेक्स्ट एलिमेंट, एक एलिमेंट और था थ्री पार्टी रिलेशनशिप, याद है? उसमें कौन कौन सी पार्टीज थी? Share holder, management, responsible party और ऑडिटर। शाबाश, बिल्कुल ठीक है। अच्छा बताइए, एक ऑडिट में इन तीनों पार्टीज का कुछ ना कुछ रोल होगा कि सिर्फ एक ही पार्टी का होगा? तीनों का कुछ ना कुछ। तो अब नेक्स्ट हम इन तीनों पार्टीज का वन बाय वन स्टडी करेंगे, क्या रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं ऑडिट में, जिसमें पहले हम स्टार्ट कर रहे हैं मैनेजमेंट। और आपको पता है जब हम मैनेजमेंट कहते हैं तो अंडरस्टूड है एंड दो ऑफ गवर्नेंस। तो हम स्टडी करने जा रहे हैं ओवरऑल रिस्पॉन्सिबिलिटी किस किस की, मैनेजमेंट की और दो ऑफ गवर्नेंस। ओवरऑल, यहाँ पे वर्ड ओवरऑल पे गौर कीजिए, ये थोड़ी देर में एक्सप्लेन करना मैंने इसको। मैनेजमेंट और दो ऑफ गवर्नेंस की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है? इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है बेसिकली तीन बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ओवरऑल तीन। पहला और सबसे बड़ी responsibility preparation and presentation of financial statements. Financial statements को प्रिपेयर करना कैसे, in accordance with applicable financial reporting framework, यानी जो applicable financial reporting framework select किया है उसके मुताबिक फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करना, ये इनकी सबसे पहली और सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करने में आपको पता है ये अकाउंटिंग एस्टिमेट्स भी अप्लाई करते हैं, अकाउंटिंग पॉलिसीज भी अप्लाई करते हैं। इन्होंने सिलेक्शन करनी होती है, अकाउंटिंग पॉलिसीज बहुत सी होती है ना, इन्होंने अकाउंटिंग पॉलिसीज को सेलेक्ट करना है, एस्टिमेट्स को सेलेक्ट करना है और फिर अप्लाई करना है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करते हुए क्या एस्टिमेट्स और अकाउंटिंग पॉलिसीज का इंपैक्ट आता है? बिल्कुल आता है।
पहली जिम्मेदारी क्या हुई मैनेजमेंट की? एग्री करते हैं? ये मैनेजमेंट की जिम्मेदारी ऑडिटर की जिम्मेदारी तो नहीं है? नहीं। दूसरी, to design and implementation of internal control. Internal control को डिजाइन और इंप्लीमेंट करना। कौन सा इंटरनल कंट्रोल? जो relevant to preparation of financial statements हो। मुझे बताइए फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करनी है, क्या एक अच्छे इंटरनल कंट्रोल के बगैर फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर हो सकती हैं? नहीं हो सकती। इसीलिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी तो है ही है मैनेजमेंट की, साथ ही साथ इंटरनल कंट्रोल को भी डिजाइन इंप्लीमेंट करना ये भी मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। चलिए, अगर मैनेजमेंट ये दोनों रिस्पॉन्सिबिलिटीज पूरी कर लें तो फिर भी ऑडिट नहीं हो सकता। इसलिए कि ऑडिट करने के लिए ज़रूरी है मैनेजमेंट ऑडिटर को कुछ इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करे जो हो सकता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में ना आ रही हो। जैसे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में ये तो आ रहा होगा कि पिछले साल 10 मिलियन सैलरीज एक्सपेंस था, इस साल 14 मिलियन है, लेकिन इसकी रीजन कि पिछले साल कितने एम्प्लॉइज थे, इस साल कितने एम्प्लॉइज, उनकी सैलरी पिछले साल कितनी थी, इस साल कितनी है, कितने एम्प्लॉइज इस साल छोड़ के गए हैं, कितने एम्प्लॉइज इस साल नए आए हैं, प्रमोशन बोनस कितने मिले हैं, ये सारी डिटेल इंफॉर्मेशन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में प्रोबेबली नहीं होगी, लेकिन ये वेरीफाई करने के लिए जरूरी है फाइनेंशियल स्टेटमेंट को। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में ये तो आ रहा होता है कि बैंक में कितना कैश पड़ा हुआ है, लेकिन वो किस बैंक में पड़ा हुआ है, कितने बैंक्स हैं, कौन कौन से बैंक में है, किस ब्रांच में है, ये नहीं लिखा। हालांकि वेरिफिकेशन के लिए ये इंफॉर्मेशन भी जरूरी है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में ये तो आ रहा होगा इन्वेंट्री कितनी है, लेकिन उस इन्वेंट्री में कौन कौन सी चीजें शामिल हैं, उनमें से कौन कौन सी इन्वेंट्री ऐसी है जो ऑब्सोलीट है, उसकी मार्केट वैल्यू क्या है, ये सारी चीजें अलग अलग करके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में नहीं, हालांकि ये उस फिगर को वेरीफाई करने के लिए जरूरी है। फिक्स एसेट्स कितने हैं, डेटर्स कौन है, किन से पैसे लेने हैं, ये सारी डिटेल आप एग्री करते हैं कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में वो सारी डिटेल्स नहीं आ रही होती जो वेरिफिकेशन करने के लिए जरूरी है। जो शेयर होल्डर्स के लिए जरूरी है वो सारी इंफॉर्मेशन आ रही होगी शायद, लेकिन जो ऑडिटर के लिए जरूरी है वो सारी इंफॉर्मेशन नहीं आ रही होगी। इसीलिए मैनेजमेंट की एक और जिम्मेदारी लगाई गई है, और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी ना सिर्फ ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स लगाते हैं बल्कि कंपनीज एक्ट भी रिस्पॉन्सिबिलिटी लगाता है मैनेजमेंट की, कि आपने ऑडिटर को इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करनी है जो वो चाहे, ऑडिट से रेलिवेंट जो भी इंफॉर्मेशन चाहे वो प्रोवाइड कर दे। तो प्रोवाइड इंफॉर्मेशन टू ऑडिटर, खुद से इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर दो। जैसे आपको पता है कि डेटर्स पा-, 50 लाख के हैं, आपको पता है कि ऑडिटर ने मांगने हैं, पता पूछना है कि कौन कौन से डेटर, तो खुद से ही इंफॉर्मेशन प्रिपेयर करके दे दो कि सर ये 50 लाख में ये ब्रेकअप है, ये डिटेल है, इस, इस बंदे से इतने पैसे लेने हैं, खुद से कर दो। अगर ऑडिटर एडिशनल इंफॉर्मेशन मांगे मजीद, वो भी दे दो।
और अगर ऑडिटर कहे कि अपने एम्प्लॉइज पे अनरिस्ट्रिक्टेड एक्सेस दीजिए, वो भी प्रोवाइड। जैसे अगर सैलरीज एक्सपेंस इंक्रीज आ रहा है, मैनेजमेंट खुद से इंफॉर्मेशन दे दे सर ये हमारी एम्प्लॉइज की लिस्ट है। अगर ऑडिटर कहे अच्छा इनके सी एन आई सी नंबर वगैरह भी ले, एडिशनल मैनेजमेंट वो भी प्रोवाइड करे। अगर ऑडिटर कहे अच्छा इनमें से जो एम्प्लॉइज नए हैं ना, मैं उनसे मुलाकात करना चाहता हूँ देखने के लिए कि वो जेन्युइन एम्प्लॉइज हैं कि घोस्ट एम्प्लॉइज हैं, तो मैनेजमेंट अनरिस्ट्रिक्टेड एक्सेस प्रोवाइड करे। मैनेजमेंट के ठीक है सर आपको एम्प्लॉय से मिलवा देता है, ठीक है, हमारी तरफ से कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं। तो ये मैनेजमेंट की तीन रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, financial statements, internal control, information provide. ये तीनों रिस्पॉन्सिबिलिटीज पूरी होंगी तो ऑडिट होगा, वरना नहीं हो सकता। ऐसा नहीं है कि अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर ही नहीं की और ऑडिटर ऑडिट कर ले, या मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन ही प्रोवाइड ना करे और ऑडिटर ऑडिट कर ले, ऐसा नहीं हो सकता। इसीलिए ये तीनों मैनेजमेंट का ये तीनों रिस्पॉन्सिबिलिटीज पूरा करना जरूरी है। अच्छा मुझे ये बताइए, आप ऑडिट के स्टार्ट में अभी आप टर्म्स एंड कंडीशन एग्री हो रही है, आपने मैनेजमेंट से कहा सर आप अपनी ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज मानते हैं कि आपकी ये जिम्मेदारी, बाद में मुकर तो नहीं जाएंगे? मैनेजमेंट ने कहा जी बिल्कुल हम मानते हैं। क्या इन रिस्पॉन्सिबिलिटीज का इंगेजमेंट लेटर में लिखवा देना बेहतर है कि नहीं? बिल्कुल है। इसीलिए हम इंगेजमेंट लेटर में इन रिस्पॉन्सिबिलिटीज को इंक्लूड करवाते हैं। और इन रिस्पॉन्सिबिलिटीज का एक और नाम भी है premise of audit. Premise of audit, premise का मतलब होता है फाउंडेशंस या बेसिक्स। ये वो चीजें हैं जो बेसिक्स ऑफ ऑडिट है। अगर मैनेजमेंट अपनी इन रिस्पॉन्सिबिलिटीज को एक्सेप्ट करेगी, एग्री करेगी, तो फिर हम ऑडिट करते हैं, वरना ऑडिट नहीं करते। ये मैनेजमेंट की ओवरऑल रिस्पॉन्सिबिलिटी तीन समझ आ गई आपको? अगर मैनेजमेंट अपनी इन तीन रिस्पॉन्सिबिलिटीज को एक्सेप्ट करे, एक्नॉलेज करे, अंडरस्टैंड करे, तो हम कहते हैं प्रीमाइज ऑफ ऑडिट प्रेजेंट है, हम ऑडिट करने को तैयार हैं। और अगर मैनेजमेंट अपनी इन रिस्पॉन्सिबिलिटीज को एक्नॉलेज ना करे तो फिर कोई ऑडिट नहीं होगा। हम कहेंगे प्रीमाइज ऑफ ऑडिट प्रेजेंट नहीं है, नो ऑडिट। तो इन तीन चीजों मैनेजमेंट का ये एक्नॉलेज करना, देखिए एक है कंसेप्ट मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटीज, वो तो ये तीन है, और एक कंसेप्ट है कि मैनेजमेंट अपनी इन रिस्पॉन्सिबिलिटीज को माने, एग्री करे, पूरी करेगी इंगेजमेंट लेटर के, इसे कहते हैं प्रीमाइज ऑफ ऑडिट। अगर मैनेजमेंट अपनी इन रिस्पॉन्सिबिलिटीज को एग्री करती है, एक्नॉलेज करती है, अंडरस्टैंड करती है, इसे कहेंगे premise of audit. Premise of audit yes है तो ऑडिट भी yes, premise of audit no, audit भी no. Premise of audit no का मतलब क्या है कि मैनेजमेंट कहे हमने ये काम नहीं करना। यहां तक बात समझ आई? आखिरी चीज इसके बाद मैंने आपको बताया था ये ओवरऑल रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, इसका मतलब है कोई स्पेसिफिक रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी होती हैं। अच्छा मुझे बताइए, आप में से किसी स्टूडेंट ने वर्ड रिलेटेड पार्टी का लफ्ज सुना है? अगर सुना है तो आपको यह भी पता होगा कि रिलेटेड पार्टीज को फाइनेंशियल स्टेटमेंट में डिस्क्लोज करना होता है। ये किसकी जिम्मे, I S twenty four, ये किसकी जिम्मेदारी है रिलेटेड पार्टीज को डिस्क्लोज करना? मैनेजमेंट की। ये भी तो जिम्मेदारी है, लेकिन ये यहां पे तो नहीं लिखी हुई, चले इसको छोड़े, हो सकता है सारे स्टूडेंट ने रिलेटेड पार्टी ना पढ़ा हो। सब्सिक्वेंट इवेंट का टॉपिक पढ़ा है आपने कि सब्सिक्वेंट इवेंट्स हो एडजस्टिंग या नॉन एडजस्टिंग, उन्हें फाइनेंशियल स्टेटमेंट में एडजस्ट डिस्क्लोज करना चाहिए, करना चाहिए। ये किसकी जिम्मेदारी है? मैनेजमेंट। लेकिन यहाँ पे तो नहीं लिखा हुआ, यहाँ पे तो नहीं लिखा हुआ। चलिए ये भी हो सकता है सब्सिक्वेंट इवेंट सबने ना पढ़ा हो। गोइंग कंसर्न पढ़ा है? गोइंग कंसर्न असेस करना कि कंपनी गोइंग कंसर्न में है कि नहीं है, मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, यहाँ पे तो नहीं लिखा हुआ, इसको भी छोड़ें। फ्रॉड असेस करना कि कंपनी के अंदर कोई फ्रॉड तो नहीं चल रहा। वैसे तो ऑडिटर को मिले, ऑडिटर भी रिपोर्ट कर लेता है, लेकिन पहली जिम्मेदारी तो मैनेजमेंट और डायरेक्टर्स की। ये किसकी जिम्मेदारी है? फ्रॉड, यहाँ पे तो नहीं लिखा, इसको भी छोड़ा। फिक्स एसेट्स पे डेप्रिसिएशन रिकॉर्ड करना किसकी जिम्मेदारी है? डेटर्स पे provision for bad debt record करना किसकी जिम्मेदारी है? जितने भी डिस्क्लोजर रिक्वायर्ड हैं वो डिस्क्लोज करना किसकी जिम्मेदारी? लेकिन यहाँ पे तो नहीं लिखा हुआ। ये ओवरऑल रिस्पॉन्सिबिलिटी याद रखें, ये वो रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो पूरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट से रिलेट करती है। मैनेजमेंट की कुछ और भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं जो स्पेसिफिकली इंडिविजुअल एरिया से रिलेट करती है। ये मैंने आपको जितनी भी एग्जांपल्स बताई ना, ये भी मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, लेकिन ये हम यहाँ पे कवर नहीं कर रहे क्योंकि ये इंडिविजुअल एरिया से रिलेट कर रही है। डेप्रिसिएशन वाली स्पेसिफिकली फिक्स एसेट से रिलेट कर रही है, प्रोविजन फॉर बैड डेट वाली डेटर से रिलेट कर रही है, रिलेटेड पार्टी वाली स्पेसिफिकली रिलेटेड पार्टी से रिलेट कर रही है। तो याद रखिए आगे चल के हम कुछ टॉपिक्स पढ़ेंगे जैसे फ्रॉड, जैसे सब्सिक्वेंट इवेंट, जैसे रिलेटेड पार्टीज, कुछ टॉपिक पढ़ेंगे जैसे गोइंग कंसर्न, उनमें आप पढ़ेंगे management is responsible to do this, management is responsible to do this. तो आप क्वेश्चन पूछते होते हैं, आप कहते हैं सर आपने जब हमें मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी पढ़ाई थी ना, उसमें रिलेटेड पार्टी तो लिखा ही नहीं, देखें है कोई प्रीमाइज में उसमें रिलेटेड पार्टी लिखा ही नहीं था, उसमें गोइंग कंसर्न लिखा ही नहीं था, उसमें सब्सिक्वेंट इवेंट लिखा ही नहीं, तो अब कहाँ से आ गए हैं? अब आप पढ़ा रहे हैं मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबल, ये कहाँ से आ गए हैं? तो याद रखें ये ओवरऑल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो स्पेसिफिक रिस्पॉन्सिबिलिटी। इसीलिए एग्जाम, अब एक खतरनाक बात बता रहा हूं, खतरनाक इसलिए कह रहा हूं कि इसकी वजह से फेल होने का खतरा है। एग्जाम में अगर आपसे पूछे ना मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटीज, तो क्या बताएंगे? कुछ नहीं, पहले आगे पढ़ लेना है कि क्या कह रहा है कि management responsibility relating to fraud, तो फ्रॉड वाली, रिलेटिंग टू रिलेटेड पार्टीज तो related party, relating to subsequent event तो वो वाली, management responsibility relating to going concern तो वो वाली। और अगर सिर्फ कहें मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटीज या management responsibility relating to financial statements तो फिर ये वाली रिस्पॉन्सिबिलिटीज लिखनी है। ठीक है, ये स्पेसिफिक में और ओवरऑल रिस्पॉन्सिबिलिटीज में फर्क है। अभी स्पेसिफिक पढ़ाई नहीं आपको, कोई भी नहीं पढ़ाई, आपको नहीं पता रिलेटेड पार्टी क्या है, गोइंग कंसर्न क्या है, सब्सिक्वेंट इवेंट क्या है, कोई इशू नहीं है, कोई इशू नहीं है क्योंकि मैंने समझाया ही नहीं। लेकिन ये बता दिया कि ये कोई दुनिया में चीज है जरूर और हमने पढ़नी भी है, और ये ओवरऑल रिस्पॉन्सिबिलिटी से डिफरेंट है, वो स्पेसिफिक रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। कुछ समझ आया? ये था हमारा आज का लेक्चर जिसमें हमने एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क को पढ़ा और फिर उसके बाद ओवरऑल रिस्पॉन्सिबिलिटीज को पढ़ा। कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हो तो पूछ लें, वन बाय वन। जी
सर, जैसे यहाँ पे है कि नो प्रीमाइस नो ऑडिट,
तो मिसाल के तौर पे अगर मैनेजमेंट कोई एक आधा एरिया नहीं शो कराती है कुछ होता तो फिर उसको ऑडिट हुआ ही नहीं होगा, उससे क्या कहेंगे बाकी सारा तो हो गया ना।
देखें यहाँ पे सुन लें, यहाँ पे उन्होंने कहा सर मैनेजमेंट अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर ही नहीं करती तो प्रीमाइज प्रेजेंट नहीं है, हम ऑडिट एक्सेप्ट नहीं करेंगे। लेकिन अगर मैनेजमेंट ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर की, उनमें कोई एक आधी गलती हो गई, एक आधी गलती हो गई या कोई एक आधा काम करना था उन्होंने नहीं किया, वो याद रखें वो इसमें नहीं आएगा। उस केस में हम ऑडिट कर सकते हैं, एंगेजमेंट एक्सेप्ट कर सकते हैं, ले वो फिर हम रिपोर्ट में लिख देते हैं स्टेटमेंट है कि नहीं।
कोई एक आधी अगर इन्फॉर्मेशन वो हाइड कर लें या दे ही ना, ना माने।
हाँ वो बाद में देखेंगे। देखें एक आधी इंफॉर्मेशन, जैसे हमें किसी रिलेटेड पार्टी की इंफॉर्मेशन नहीं दी, ठीक है, वो एक अलहदा बात है, वो छोटा इशू है, वो हम रिपोर्ट में फिर डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे तो ये बता रहा है मैनेजमेंट आपसे कहे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स मैंने बनानी ही नहीं, आप ही बनाएंगे, वो मसला है, हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे। यहाँ पे कह रहे हैं ऑडिटर को हम आपको कोई इंफॉर्मेशन देंगे ही नहीं, यहाँ पे वो मसला है, ठीक है। अब तो ये ओवरऑल अगर वो मैनेजमेंट ना करें तो फिर एंगेजमेंट को एक्सेप्ट कर लें। हाँ अगर बाकी की इंफॉर्मेशन दे दी, एक आधी इंफॉर्मेशन हमें ऑडिट के दौरान में नहीं मिली, वो फिर हम रिपोर्ट में डिस्कस कर लेंगे।
सर ये नो प्रीमाइस वाली बात ओवरऑल रिस्पांसिबिलिटी से लाइव।
नो प्रीमाइज वाली बात, ये सारे ना तीनों चीजें मिलकर इन्हें प्रीमाइज करते हैं। मैनेजमेंट और दो चार गवर्नेंस का इन तीनों चीजों पे एग्री होना, तीनों चीजों पे प्रीमाइज कहते हैं। तो प्रीमाइज तीनों को कवर कर रहा है। मैनेजमेंट ने कहा फाइनेंशियल स्टेटमेंट नहीं बनानी, तो इसमें भी हम कहेंगे प्रीमाइज नहीं है। मैनेजमेंट ने कहा हम फाइनेंशियल, हम इंफॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं करेंगे, तो इसमें भी हम कहेंगे प्रीमाइज नहीं।
सर अनरिस्ट्रिक्टेड एक्सेस जो है, मतलब इसमें रिस्ट्रिक्टेड की क्या एग्जांपल होगी? तो वहाँ पे
रिस्ट्रिक्टेड एक्सेस, अनरिस्ट्रिक्टेड एक्सेस का मतलब है कि जब ऑडिटर कहे कि हमें आ, आप उस पर रेलिवेंट पर्सन से मिलवाएं, रिस्ट्रिक्टेड का मतलब मैनेजमेंट रिफ्यूज कर दे कि सर इस बंदे से नहीं मिलवाना, हमने करना नहीं चाहिए। मैनेजमेंट एक्सेस को रिस्ट्रिक्ट कर सकती है लेकिन करना नहीं चाहिए।
Sir auditor letter of management director को देगा।
जी जी, हाइब्रिड से पूछिए क्वेश्चन। जी
सर स्पेसिफिक रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी लिखनी होती है एंगेजमेंट लेटर में।
क्वेश्चन यह है कि क्या स्पेसिफिक रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी एंगेजमेंट लेटर में लिखनी होती है? इसका जवाब है नहीं। ठीक है, स्पेसिफिक रिस्पॉन्सिबिलिटीज अंडरस्टूड। मैंने असल में अगर आप नोट करें ना, अब मैं आपको एक पते की बात बताता हूँ, अगर आप नोट करें तो जितनी भी स्पेसिफिक रिस्पॉन्सिबिलिटीज है ना, असल में इस वाले में कवर हो जाती हैं।
यस सर,
अगर मैनेजमेंट ये वादा कर लेना कि मैं सही सही फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाऊंगी, तो इसका मतलब है वो सारी भी कवर हो जाती हैं।
it's already covered
इसीलिए स्पेसिफिक रिस्पॉन्सिबिलिटीज को एंगेजमेंट लेटर में लिखना जरूरी नहीं है। जी, और कोई क्वेश्चन?
सर इनहेरेंट लिमिटेशन में लिमिटेशन कितना हो सकता है मैनेजमेंट पूरी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड ना करे, तो वो इसमें बात से कॉन्फ्लिक्ट।
जी बिल्कुल, इनहेरेंट लिमिटेशन में हमने पढ़ा था कि management may not provide complete information. बिल्कुल इसी वजह से तो हम मैनेजमेंट से तय करवा रहे हैं कि भाईजान आप सारी इंफॉर्मेशन हमें प्रोवाइड करेंगे। इसी वजह से तय, ये देखिए ये जो हमने बात लिखी है इसी वजह से लिखी है कि हमसे आप इंफॉर्मेशन छुपाएंगे नहीं, ठीक है। लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा होता है मैनेजमेंट स्टार्ट में प्रीमाइज एग्री कर लेती है, बाद में गड़बड़ कर जाती है, तो कोई बात नहीं, वो तरीके भी हमें हमारे सीनियर ने बताए हुए हैं कि उस सिचुएशन में क्या करना। और कोई क्वेश्चन? चलिए, ये था हमारा आज का कंसेप्ट। आपको बताया अब माइंड मैप और मेंटी टेस्ट वगैरह दो तीन दिन के बाद हम कंडक्ट करवाएंगे, ठीक है जी। आज का लेक्चर यहाँ पे खत्म।
सर,
जी जी, क्वेश्चन पूछिए क्वेश्चन।
सर आपने बताया था रिस्क साइड फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल, तो आपने कहा था कि अगर मैनेजमेंट लेवल से होगा तो हम उसको कहेंगे risk at financial statement level.
जी जी बिल्कुल ऐसा ही है।
और आपने उसकी एग्जांपल दी थी प्रॉफिट।
जी जी।
तो अगर हम इसको एग्जांपल को चेंज करते हैं, हम लिख देते हैं सेल्स, तो वन वो तो एक एरिया को इफेक्ट करेगा, तो वो क्या होगा, रिस्क ऑफ असर्शन या रिस्क ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल?
जी जी। देखिए, अगर, अगर सेल्स इफेक्ट करती हैं, अगर सेल्स में रिस्क है और वो इफेक्ट कर रही हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट, तो वो रिस्क एट असर्शन लेवल ही होगा, वो risk at financial statement level नहीं होगा, क्योंकि उसका डायरेक्ट इफेक्ट सिर्फ सेल्स पे आ रहा है। हाँ, आगे सेल्स की वजह से दूसरे एरिया में इफेक्ट जाता है, लेकिन वो हम कंसीडर नहीं करते, हम उसको एक सिंगल मिस्टेक ही कंसीडर करते हैं। आपका अकाउंटेंट अगर एक गलत एंट्री पास कर दे, सेल्स की फिगर को हजार की बजाय पांच हजार लिख दे, तो आप उसे कहेंगे कि उसने पांच गलतियां की हैं, वो एक ही गलती, आगे उसका इफेक्ट पांच जगह पे गया, तो वो रिस्क एट असर्शन लेवल होगा। हाँ, अगर सीएफओ प्रॉफिट को ओवरस्टेट करने की कोशिश करता है, रिस्क है कि वो करेगा, तो आपको पता है वो तो फिर किसी भी एरिया में कर सकता है, उसकी अप्रोच, उसके, उसकी पावर अथॉरिटी तो सारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे है, इसीलिए उसे risk at financial statement level कहते हैं। नहीं नहीं, सीएफओ एम्प्लॉय नहीं होता, सीएफओ मैनेजमेंट का हिस्सा होता है। ऑडिट में सीएफओ मैनेजमेंट का हिस्सा है, ठीक है। चलिए आज का लेक्चर यहाँ पे खत्म करते हैं हम। अल्लाह हाफिज।